सो इस ये है all new Yamaha R one five version four and ये वाइट कलर मैंने आपको पहले भी दिखाया, तो आप लोग बोलोगे यार इसमें नया क्या है। हाँ, मैंने वाइट कलर आपको दिखाया था एंड वही बाइक है ये आपके सामने, लेकिन इसमें जो नया चेंज है ना वो काफ़ी अच्छा है, जिसकी वजह से Mileage वगैरह इसकी काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। वैसे Mileage जो इसकी पहले ही काफ़ी अच्छी थी। तो सबसे पहले यहाँ पे इग्निशन ऑन करते हैं एंड जो लुक्स है ना वो आप देखो, अभी फ्रंट में डी आर एल्स वगैरह ऑन हो गई है। बाइक जो है देखने में काफ़ी बढ़िया लग रही है। ओवरऑल जो है लुक्स काफ़ी अच्छे आर वन फाइव के। I don't think कि आर थ्री भी इससे बेहतर लगती होगी, क्योंकि यहाँ पे आर वन फाइव के जो लुक्स है ना वो काफ़ी कमाल के दे रखे हैं कंपनी ने। आने वाली पाँच साल तक कोई और बाइक नहीं आ सकती जो इससे बेहतर दिखे, तो वो तो चलो देख लेंगे आने वाली पाँच साल में। लेकिन अभी मैं बात कर रहा था आर वन फाइव के नए अपडेट के बारे में, जो कि इसका engine B S six, B S six engine है, बी एस सेवन नहीं आया वो। बी एस सेवन आपने टाइटल में देखा, but it's not B S seven, it's B S six phase two O B D two sensor वाला जो है इंजन है। इसमें क्या है, अब आप इथेनॉल डलवा सकते हो, पंद्रह से बीस परसेंट इथेनॉल डलवाओगे तो कहीं ना कहीं जो फ्यूल की कीमत है वो भी कम पड़ेगी एंड जो बाइक है वो Mileage भी अच्छी खासी दे देगी। तो यहाँ पे ओवरऑल जो है ना अपना फ़ायदा ही हो रहा है। उसके बाद जो पावर है ना वो भी आपको एक्स्ट्रा फील हो सकती है इस इथेनॉल वाले इस इंजन में। सो अभी आप लोग सोच रहे हो कि यार ये जो ओ बी डी टू वाला जो इंजन है ये क्या आ गया या फिर आएगा, तो आपको बता दूं ये तभी आ गया था जब आर वन फाइव का जब लाइक नया मॉडल इन, इन्होंने लॉन्च किया था ना, अभी लाइक नए कलर जब लॉन्च किए थे इन्होंने, तो एक कलर इन्होंने ब्लैक एंड गोल्ड लॉन्च किया था, उसके अलावा एक और कलर जो इन्होंने लॉन्च किया था, अ, या फिर बोलो हाँ जब ये टी एफ टी डिस्प्ले आई थी तब, तो तब जो है भाई इसमें ये लाइक जो है अपडेट आ गया था। एंड उस टाइम पे मैंने बी एस सेवन बोल दिया था, तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि उस टाइम पे जो ये, अ, लाइक, अ, होते हैं ना डीलर्स के यहाँ पे जो सेल्स वाले, उन्होंने बोला कि भाई बी एस सेवन है। मैं कहा चलो ठीक है, मैंने भी उस टाइम पे बोल दिया, ध्यान नहीं दिया ज़्यादा। लेकिन अब पता चला भाई वो B S six phase two है, उसको बी एस सेवन मत बोलो, ठीक है। सो यहाँ पे जो है इस ज़्यादा कुछ चेंज नहीं हुए हैं, सिर्फ इतने ही चेंज हुए हैं। एंड अब जो है आप इथेनॉल भी डलवा सकते हो। आने, आने वाले टाइम में ना लाइक मिक्स फ्यूल आया करेगा, eighty percent petrol twenty percent ethanol, तो वो जो है फिर आप यूज़ कर पाओगे इन सभी बाइक्स में। और कोई बड़ी बात नहीं थी, हर कंपनी ने अपडेट दे दिया इथेनॉल वाला। I don't think इन्होंने क्या चेंज किया था। हाँ, एक डिटेल्ड वीडियो हम जरूर बना सकते हैं इस पे यदि आप बोलो तो, ठीक है। तो उसमें मैं आराम से आपको बताऊंगा भाई क्या चीज़ इन्होंने की है, क्या B S six phase two है, क्या इथेनॉल है, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इन एक्सप्लेन। सो वहाँ पे आप कमेंट कर लो एक बार जाके वीडियो के नीचे। आपको यदि वीडियो चाहिए तो बोलो कि हाँ भाई वीडियो बनाओ इस पर, फिर अपन जो है अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे सारी चीज़। बाकी यार प्राइस वगैरह कुछ ज़्यादा नहीं बढ़ी है, प्राइस जो है वही है सेम जो अपनी नॉर्मल पहले थी, हज़ार दो हज़ार रुपये बढ़े हैं। तो यही बताना था कि यार B S six phase two में जो है आर वन फाइव भी आ चुकी है। काफ़ी सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई उसने वीडियो डाल दी, उसने डाल दी, आपने नहीं डाली। भाई मैंने ये नहीं बोला आपको कभी भी कि इसमें B S six phase two engine है ये और वो। वैसे तो आपको सारी बाइक्स मैंने दिखा दी, मैंने सोचा क्यों ना डिटेल में बताया जाए, तो आज जो है वीडियो आप लोगों के लिए लेके आ गया था। तो चलिए यार ये तो कुछ आज की वीडियो में भी कोई भी डाउट्स हो तो कमेंट कर लेना। बाकी मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, लव you guys.